डेली करंट न्यूज में अभी की खबर है Jal Utsav का शुभारंभ। हाल ही में नीति आयोग ने 15 दिवसीय Jal Utsav का शुभारंभ किया है। इस उत्सव का मकसद जल संरक्षण, स्वच्छता और टिकाऊ विकास के प्रति जागरूकता बढ़ाना है। यह उत्सव 6 से 24 नवंबर तक 20 आकांक्षी जिलों और ब्लॉकों में चलाया जाएगा। इसका उद्देश्य घरों में जल के कुशल उपयोग के प्रति जिम्मेदारी की भावना को विकसित करना है। इस पहल में स्कूली छात्रों को जल प्रबंधन गतिविधियों में नामांकित किया जाएगा, जिससे उन्हें अपने परिवारों और समुदायों में बदलाव के उत्प्रेरक के रूप में कार्य करने का अधिकार मिल सके। वहीं यह अभियान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दृष्टिकोण का अनुसरण करता है, जिन्होंने दिसंबर 2023 में आयोजित तीसरे मुख्य सचिवों के सम्मेलन के दौरान nadi utsav की तर्ज पर इसका विचार रखा था। गौरतलब है कि उत्सव की शुरुआत जल बंधन से होगी, जिसमें प्रतिष्ठित व्यक्ति और स्थानीय नेता जल संसाधनों पर प्रतीकात्मक रूप से पवित्र धागा बांधेंगे। बता दें कि Jal Utsav राष्ट्रीय जल मिशन, पेयजल और स्वच्छता विभाग एवं जल शक्ति मंत्रालय के संयुक्त प्रयास से आयोजित किया जा रहा है। आइए अब जानते हैं राष्ट्रीय jal jeevan mission के बारे में। राष्ट्रीय jal jeevan mission भारत सरकार की एक प्रमुख योजना है। इसे 15 अगस्त 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा लॉन्च किया गया था। इसका उद्देश्य 2024 तक सभी ग्रामीण घरों में पाइप से पानी की आपूर्ति सुनिश्चित करना है। इस मिशन के प्रमुख घटक के रूप में व्यापक सूचना, शिक्षा और संचार शामिल हैं। तो आइए अंत में नोट करते हैं आज का अभ्यास प्रश्न। Jal Utsav के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, इसकी शुरुआत नीति आयोग द्वारा की गई है। दूसरा, यह उत्सव 6 से 24 नवंबर तक चलेगा। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या हैं? विकल्प ए केवल एक, विकल्प बी केवल दो, विकल्प सी एक और दो दोनों, या विकल्प डी ना तो एक ना ही दो। तो इस प्रश्न का जवाब कमेंट बॉक्स में देना ना भूलें। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।